आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है, चार लड़कों को एक वृत्ताकार मेज के चारों तरफ चार विभिन्न रंगों की कुर्सियों पर कितने प्रकार से बैठाया जा सकता है? चलिए दोस्तों, इस प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमें लड़कों की संख्या दी हुई है, यहाँ पे लिख लेंगे लड़कों की संख्या चार है और इन चार लड़कों को हमें एक वृत्ताकार मेज के चारों तरफ चार विभिन्न रंगों की कुर्सियों पर बिठाना है और इसे कितने तरीके से बिठाया जा सकता है, हमें उन तरीकों की संख्या को ज्ञात करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हम चार खाली स्थान ले लेते हैं, ये हमारे पास चार खाली स्थान आ जाएंगे। अब जैसा कि दोस्तों वृत्तीय क्रमचय में हम जानते हैं कि यदि हमें एन चीजें दी हुई होती है और इन एन चीजों को हमें इस वृत्ताकार आकृति के चारों ओर बिठाना होता है, यानी कि इसका क्रमचय करना होता है, तो इसका तरीका होता है एन माइनस एक फैक्टोरियल के बराबर। जबकि दोस्तों घड़ी की दिशा की सजावट तथा घड़ी के विपरीत दिशा की सजावट अलग-अलग होती है। चूंकि यहाँ पे हमारे पास लड़कों की संख्या चार है, तो दोस्तों यहाँ पे हम लिख लेंगे चार लड़कों, यहाँ पे आ जाएगा चार लड़कों को वृत्ताकार मेज, ठीक है, चार लड़कों को वृत्ताकार मेज के चारों तरफ, ठीक है, वृत्ताकार मेज के चारों तरफ बिठाने का कुल तरीका यहाँ पे लिख लेंगे, वृत्ताकार मेज के चारों तरफ बैठाने का कुल तरीका ये हमारे पास आ जाएगा दोस्तों। इस सूत्र की मदद से हम देख सकते हैं हमारे पास आ जाएगा चार माइनस एक फैक्टोरियल, यानी कि तीन फैक्टोरियल के बराबर, और तीन फैक्टोरियल बराबर होता है तीन गुना दो गुना एक के, जो कि बराबर होगा छह के। अब दोस्तों प्रश्न से देख सकते हैं हमें बोला गया है कि वृत्ताकार मेज के चारों तरफ जो कुर्सियां रखी गई है वह विभिन्न रंगों की है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लिख लेंगे विभिन्न रंगों, यहाँ पे आ जाएगा विभिन्न रंगों के कुर्सियों की संख्या, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा विभिन्न रंगों के कुर्सियों की संख्या, यह हमें दी हुई है चार के बराबर। और यहाँ से दोस्तों हम देख सकते हैं यदि हम प्रत्येक लड़के के लिए देखें तो हमारे पास चार कुर्सियां हैं अलग-अलग तरह की, यानी कि एक लड़के के पास चार विकल्प है कि इन चारों कुर्सियों में से वह किसी कुर्सी पे बैठ सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों जो हमारे पास कुल प्रकार आ जाएंगे, ठीक है, कुल प्रकार आ जाएंगे जिनके द्वारा इन चार लड़कों को विभिन्न रंगों की कुर्सियों पे बिठाया जा सकता है, यह बराबर होगा छह गुना चार के, जिसे हम लिख सकते हैं चौबीस के बराबर। और दोस्तों जब हम विकल्प में देखेंगे तो विकल्प एक में दिया हुआ है चौबीस, तो विकल्प एक सही उत्तर होगा। आशा करता हूं कि आपको इस प्रश्न का हल समझ में आया होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।